हाय गाइस अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग होंगे बिल्कुल ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी हैं बिल्कुल ठीक। Welcome back to my channel APNA ASHIYANA। और अब हम जा रहे हैं ज़रा अचार निकेतन। मुझे जाना है थोड़ा सा मार्केट। आफू आज मेरे साथ अचार निकेतन जा रही हैं। अभी अभी छोके उठी हैं और इनायत और मम्मा, इनायत गई हैं अपने वॉक करने के लिए। मम्मा के साथ वो वॉक पे जाती है आजकल, तो इसलिए वो वहाँ गई हुई है। तो बज रहे हैं साढ़े पाँच और नमाज़ मैंने पढ़ ली है। अब मैं जा रही हूँ सीधा अचार निकेतन। वहाँ पे अगर कुछ होता तो मैं आपको ज़रूर दिखाती हूँ और मार्केट में क्यों जा रही हूँ वो भी जल्दी आपको पता चल जाएगा। तो बने रहिएगा मेरे साथ आ, इस ब्लॉग में।
चलो फिर।
अच्छा जी, तो जैसे मैंने आपको बताया था कि हम आ गए हैं अचार निकेतन और थोड़ा सा शॉपिंग करने के बाद अल्फिया को लग रही थी बहुत ढेर सारी प्यास, तो मैंने उसके लिए गन्ने का जूस ले लिया था। अब हम चलेंगे घर पे। तो जी अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि मैं दही कैसे जमाती हूँ। तो दही के लिए मैं पहले दूध को अच्छे तरीके से बॉईल कर लेती हूँ। एक दो बार उबाल लगाने के बाद फिर उसको ठंडा कर लेती हूँ। तो मैं इस तरीके से वो उबल गया था दूध। अब इसके अंदर ये है कि ठंडा करने का यही प्रोसीजर है। इससे आपकी जो दही है ना वो बड़ी झागदार और बड़ी अच्छी वाली हलवाइयों जैसी जमेगी आपकी दही। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन चम्मच जो दही है मेरा कटोरी के अंदर रखा हुआ है उसको मैंने रख लिया था। जब मेरे को दूध की जो क्वांटिटी है ना, मतलब दूध जो टेम्परेचर जो है वो मुझे नॉर्मल लगा, थोड़ा गुनगुना सा लगा, ताकि हमारा दूध फट ना जाए, वरना अगर गर्म दूध में आप दही डालोगे तो दूध फट जाएगा। तो गुनगुने दूध में अगर आप दही डालोगे और इस तरीके से इसको फेंटोगे ना अच्छे से, तो आपका दही बहुत अच्छा जमेगा, बहुत ही बढ़िया वाला, जैसे कि आप लोग देखते हो। और बहुत रिक्वेस्टेड था कि अभी आप दही कैसे जमाते हो, प्लीज़ मुझे बताइएगा। तो डियर मैं जिस तरीके से दही जमाती हूँ वो मैंने पूरा प्रोसेस आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है। अच्छा, इसके अंदर जो है ना दही ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। मैं जो एक हफ़्ते का ही दही रखती हूँ, उसके बाद मैं चेंज कर देती हूँ। जो कटोरी के अंदर दही है ना, जैसे अभी तो बच्चे उसमें खा लेंगे, हस्बैंड को दे दूँगी चीनी डाल के, वो खा लेंगे, या मुझे खाना हो तो मैं खा लूँगी। फिर उसके बाद अब इस कटोरी का ये जो द, नया दही जमेगा इसका थोड़ा सा उठा के रख लूँगी, फिर दूसरी दही जमा दूँगी। तो ऐसे प्रोसेस ना ये रिसाइकल हम करते रहते हैं बस वन वीक के लिए। फिर हम नया दही लेकर आते हैं, उससे फिर हम जमाते हैं। तो यहाँ पर मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था, इसलिए मैंने थोड़ा सा और डाल दिया। अब इसे छेड़ेंगे नहीं, इसको ढक के ओवरनाइट के लिए मैं रख देती हूँ। फिर सुबह उठ के मैं उसे दही को फ्रिज में रख देती हूँ, क्योंकि आपका दही कहीं खट्टा ना हो जाए। क्योंकि ना तो बहुत खट्टा दही अच्छा लगता है और ना बिल्कुल फीका दही अच्छा लगता है, मतलब अजीब सा टेस्ट होता है। तो अगर नहीं सही से जमे तो। यहाँ पर सुबह मॉर्निंग का टाइम हो रहा है और हस्बैंड को जाना है ऑफिस, तो मैं जल्दी से दही दिखा रही हूँ आपको कितना बढ़िया मेरा दही जमा है। और पता नहीं मेरे कैमरे पे क्या हो गया था जो मैंने नोटिस ही नहीं करा। सुबह के टाइम बड़ी हौश-पौश होती है। आप देख सकते हो कितना बढ़िया दही हमारा जम के आया है। अच्छा, कई लोगों ने मुझसे कहा था अपी ये सिल्वर में आप दही जमाते हो, ये अच्छा नहीं होता। मैंने अपनी मम्मा से पूछा था तो उन्होंने कहा नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, सिल्वर में पहले के भगोने जो हुआ करते थे ना गाँव देहातों में, तो सिल्वर ही चला करता था, तो उसमें ही दही जमती थी, तो कुछ ऐसा नहीं होता था, या तो मट्टी होती थी या सिल्वर होता था। तो मट्टी का अब हम यूज़ नहीं करते, तो सिल्वर भी ऐसा नहीं है, कि हानिकारक है। और कई जगहों पे तो सिल्वर के कॉइन से या सिल्वर के सिक्के से या छल्ले से ही दही जमाई भी जाती। तो यहाँ पर मैंने आपको सिल्वर का भी बता दिया, हम शुरू से सिल्वर में जमाते आ रहे हैं तो मुझे तो कोई हानिकारक नहीं लगा। बाकी मैं फिर यूट्यूब पे सर्च करूँगी। तो यहाँ पर मैंने कल ज़ीरा भून के ज़ीरा पाउडर बना लिया था तो वो भी मैं इसके अंदर अच्छे से लॉक कर रही थी कि कहीं पिछली बार की तरह मेरा पोपट ना हो जाए। तो यहाँ पर मैं हस्बैंड को जो दही देती हूँ ना, उसके अंदर जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर वाइट नमक, ब्लैक सॉल्ट और चाट मसाला ये ऐड कर देती हूँ। तो इससे बहुत ही टेस्टी दही अच्छी लगती है। हस्बैंड को ये वाली दही बहुत ज़्यादा पसंद है। अच्छा मैं तो इसके अंदर थोड़ा सा प्याज, टमाटर डाल के खा लेती हूँ तो वो मुझे वो भी बहुत अच्छा लगता है। नहीं तो सिंपल सा मैं दोपहर में बूंदी रायता बनाती हूँ, वो मुझे बेस्ट लगता है। तो दही तैयार है हमारा, अब चलते हैं घर की तरफ़। तो भाई यहाँ पर है कि एक ही माँ के, एक ही माँ से पैदा हुए बच्चों में कितना फ़र्क होता है। मेरे बच्चे दो हैं, इनायत और अल्फिया। अल्फिया जो है सुपर एक्टिव है और इनायत जो है सुपर फ्लो मतलब स्लो है। इनायत जो है जिन चीज़ों में दिमाग चलाती है वो है उसका पढ़ाई का। और अल्फिया जो है वो पढ़ाई में भी अच्छी है और घर में भी वो मेरी हेल्प कराती ही कराती रहती है। यहाँ पर मुझे अब बेडशीट चेंज करनी थी तो अल्फिया पूरा मेरा साथ दे रही थी। वो मेरे साथ हमेशा चिपकी रहती है, मम्मा ये, मम्मा वो। इनायत जो है वो लेज़ी है, उनका सब कुछ उसका बस चले तो वो मुझसे कहे कि मम्मा मुझे खाना भी आप ही खिला दो, उसे बड़ा पसंद है। अब इसमें इनायत की गलती है या हमारी गलती है मुझे नहीं पता, बट है तो है। तो यहाँ पर अब मैंने ज़ीरा पाउडर भून लिया तो यहाँ पर मैं धनिया पाउडर भी बना लिया था। धनिया को मैंने इसी कढ़ाई के अंदर हल्का सा रोस्ट कर लिया था। जब वो ठंडा हो गया तो मैंने मिक्सी के अंदर ग्राइंड कर दिया। तो धनिया पाउडर भी मैं घर में ही बनाती हूँ। हाँ मिर्ची जो है वो मैं पिसी हुई लेकर आती हूँ, हल्दी जो है वो पिसी हुई लेकर आती हूँ, बाकी धनिया जो है वो घर में ही पीसती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। तो यहाँ पर धनिया भी पिस चुका था और डब्बे में ख़त्म भी हो गया था। तो यहाँ पर मैंने आधा ही डब्बा बनाया है अभी धनिया पाउडर का कि ये भी काफ़ी चल जाए। बरसातों में ना मसाले ज़्यादा टाइम तक मैं रखती नहीं हूँ क्योंकि वो चलते नहीं हैं, कुछ ना कुछ दिक्कत आ ही जाती है, तो इसलिए जितने की ज़रूरत है उतना कर लेंगे। तो आज ये दोपहर का मैं लंच बनाने जा रही हूँ फटाफट से। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू की सब्ज़ी, इसे हम स्नैक्स वाली सब्ज़ी बोलते हैं। तो ये पूरी के साथ और पराठों के साथ बहुत अच्छी लगती है, लेकिन मैं आज किसी पूरी या पराठे नहीं बना रही हूँ, मैं सिंपल सी रोटी बनाऊँगी, रायता बनाऊँगी और ये सब्ज़ी होगी। तो आज लंच में कुछ भी नहीं था तो मैंने सोचा चलो ये सब्ज़ी बना लेती हूँ, क्योंकि रात को मुझे ग्रीन वेजिटेबल बनाया है, मूली की भुजिया बनानी है, तो दोपहर में मैंने सोचा बच्चों के भी काम आ जाएगी, ये खा लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक दो टमाटर कट कर लिए। यहाँ पर तेल गर्म हो गया तो उसके अंदर थोड़ी सी हींग डाली है, मेरी हींग भी ख़त्म हो गई है। उसके बाद ज़ीरा ऐड कर दिया, उसके बाद मैं ये अनियन ऐड कर दूँगी। इनको मेरे को ब्राउन नहीं करना है, बस ऐसे ही अल्टा पल्टा करूँगी। और फिर इसके अंदर थोड़ा सा अदरक जो मैंने काट रखा है, एक हरी मिर्ची काट रखी, वो भी ऐड कर दूँगी। तो ये वाली सब्ज़ी जो है ना वो आप सफ़र में या बच्चों के टिफ़िन में बनाओगे तो आपके बच्चे का टिफ़िन जो है ना वो पूरा का पूरा खाली कराएगा, ये मेरा वादा है आपसे, क्योंकि मैंने अपने बच्चों को दिया है। अक्सर मैं इनायत के लिए बनाती हूँ तो वो पूरा टिफ़िन अपना फिनिश कर लेती है और आज प्लेट भी उन्होंने पूरी फिनिश कर ली थी। दोपहर का लंच जो है वो उनकी पूरी प्लेट फिनिश हो गई थी। तो यहाँ पर बस मैंने हल्का सा अल्टा पल्टा कर सॉफ्ट करा है प्याज को, ब्राउन नहीं करा। आपको पता नहीं क्यों हंसी आई।
तो ब्राउन नहीं करा। उसके बाद मैंने इसके अंदर अपने जो दो टमाटर कट करे थे वो डाल दिए थे। टमाटर के अंदर इसके अंदर कोताही मत कीजिएगा, टमाटर प्याज से जो मसाला बनता है ना वो बहुत ही यम्मी सा लगता है। और इसके अंदर मैं थोड़ा सा भी पानी ऐड नहीं करूँगी, मतलब आलू को गलाने के लिए कोई पानी ऐड नहीं होगा, बस मसाले को भुनने के लिए हल्का सा पानी ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैंने अभी हल्दी और नमक डाला है, फिर मैं इसके अंदर धनिया पाउडर डालूँगी। और ये धनिया जब पिसता है ना, घर के अंदर इतनी खुशबू आ जाती है ना कि बस नाक ही फट जाती है। और हल्का सा मैंने रेड चिली पाउडर डाला है क्योंकि बच्चों के लिए बन रही है तो ज़्यादा तीखा नहीं कर सकती, इसके अंदर ग्रीन चिली भी है। तो यहाँ पर ही टमाटर गलने के लिए मैं पानी ऐड कर रही हूँ। और जैसे ही मसाला अच्छे से भुन जाएगा, टमाटर हमारे गल जाएंगे, हम आलू ऐड करके बिल्कुल स्लो आंच पे रख देंगे और फिर इसे बनने के लिए छोड़ देंगे। अच्छा, ये मेरा मसाला देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से भुन गया, तेल भी छोड़ दिया। यहाँ पर मैं सूखी मेथी होती है ना, कसूरी मेथी, वो ऐड कर दूँगी, तो इससे इसका जो खुशबू और टेस्ट है ना और भी इन्हेंस हो जाता है। तो यही था आज का मेरा लंच जो कि सुपर डुपर हिट होता है। आप ज़रूर ट्राई करिए। और मोस्टली ये चीज़ सब्ज़ी सबके घरों में सुबह नाश्ते में बनती भी होगी, ये कोई नई चीज़ नहीं है जो मैंने इसमें सिखाई है। बस हाँ, मैंने सोचा चलो मैं बना रही हूँ तो आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ, आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ और जो भी मैं करती हूँ वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, तो इसलिए मैंने इसको भी शेयर कर दिया है। तो अच्छी recipe आप ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छी है और मज़ा आता है खाने में। तो यहाँ पर अल खाना बनाने के बाद अब बज रहे हैं बारह, तो मैंने अल्फ़िया को नहला दिया है। और अल्फ़िया के आए थे नए रबर बैंड्स, तो वो बहुत हैप्पी थी, तो वो आपको दिखाना चाह रही थी। तो ये देखो मैंने दिखा दिए अल्फ़िया के कलरफुल से बैंड। अब अल्फू को हम जल्दी जल्दी रेडी कर लेंगे। और आज अल्फ़िया ने छुट्टी कर ली थी अपने स्कूल की, क्योंकि मेरा जो है ना कूलर ख़राब हो चुका है, तो रात भर मुझे नींद नहीं आई थी। तो मैं सुबह सोई थी इनायत को स्कूल भेजने के बाद, तो मेरी आँख जो है ना वो साढ़े नौ बजे खुली थी। और साढ़े नौ बजे अल्फ़िया का स्कूल होता है दस बजे का, तो मैं इतनी जल्दी उसको नहीं रेडी कर सकती थी, क्योंकि उसका फिर मैं तो रेडी कर दूँ बट बच्चा जो है वो नाश्ता भी करेगा, तो इतनी जल्दी अल्फ़िया नाश्ता नहीं कर पाती है, थोड़ा टाइम लगता है, अभी छोटी है ना इसलिए। तो बस यहाँ पर मेरा बच्चा जो है वो अच्छे से रेडी हो गया है, वो अभी आप लोगों को हाय हेलो भी करेगा और स्टाइल बहुत है मेरी बेटी में। तो यहाँ मैचिंग का बैंड लगा के और अच्छे से कपड़े पहन के अल्फ़िया हो गई वेरी खुश, हैप्पी हैप्पी। और आपको दी है बहुत सारी फ्लाइंग केस। तो अल्फ़िया को आप लोग बहुत प्यार करते हो, इनायत को भी बहुत प्यार करते हो। हाँ जी, मुझसे बोला था कि अभी आप कैसे सोच सकते हो कि इनायत की कोई कंप्लेंट आएगी। देखो जी मैं माँ हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि शायद कुछ शिकायत आ जाए स्कूल के अंदर ये वो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हुदा इनायत की कोई शिकायत नहीं थी। And I am very happy कि जी वो पढ़ाई में बहुत अच्छी है। मैडम ने सबने ही यही बोला था कि इनायत बहुत अच्छी है, ओबीडियंट है, बस थोड़ी सी अनहाइजीनिक हो जाती हैं किसी और के साथ, खुद तो बहुत हाइजीनिक है बट किसी के साथ वो आ, क्या कहते हैं वो शेयर नहीं करती हैं अपना बेंच। तो यहाँ पर मैं नहा धो के अब मैं अल्फ़िया को छोड़ देती हूँ मम्मी के घर पे, और मैं आ जाती हूँ इनायत को लेने के लिए। सवा एक बजे घर से निकलती हूँ क्योंकि इनायत की छुट्टी ही सवा एक बजे होती है। उसके बाद मैं इनायत को स्कूल से घर ले आती हूँ। तो थोड़ी देर के लिए हमें खड़ा भी रहना पड़ता है। अच्छा यहाँ पर एक बड़ा ही गॉसिप का गलियारा हो जाता है कि सब जने ना अपनी पर्सनल लाइफ जो है ना, मम्मियाज़ जो होती मम्मियाज़ कह रही हूँ, मम्मीज़ जो होती हैं वो अपनी पर्सनल लाइफ सास ससुर की शेयर करने लगती हैं। अच्छा मैं इन मामलों में थोड़ी सी चूज़ी हूँ, मैं हर किसी के साथ अपनी पर्सनल लाइफ डिस्कस नहीं करती हूँ कि जिस मतलब हँसी मज़ाक के कुछ है तो चलो जी वो शेयर कर दिया, बट मैं इस तरीके से नहीं करती बाकी बाकी सबका अपना अपना वो होता है।
हाय गाइस
और आप लोग मेरी रोटियों की बहुत तारीफ़ करते हो और आज मेरी रोटी इतनी मुड़ रही थी ना, इतनी मुड़ रही थी कि बस मैं क्या ही बताऊँ। तो अब आप लोग कहोगे कि आप उनके बारे में बात करो, आप तो यूट्यूब पे शेयर करते हो, तो मैं यूट्यूब पे हमेशा अच्छी और वही चीज़ें शेयर करती हूँ, बट जो पर्सनल लाइफ में जितनी भी टेंशन्स वगैरह होती है, मेरी कोशिश ये रहती है वो शेयर ना करूँ। जो पर्सनल लाइफ में डेली मर्रा की चल रही होती हैं कि सास बेकार है या नंद बेकार है, ससुर बेकार है, ऑलवेज़ यही टॉपिक सबसे ज़्यादा होता है। स्कूल्स की मम्मियों में भी यही टॉपिक सबसे ज़्यादा होता है। मुझे ऐसा लगता है कि नहीं करना चाहिए, जो भी है आप उनके साथ रहते हो।
ये तो पूरी की तरह बन गई।
अच्छा ये तो पूरी की तरह बन गई। अच्छा मेरी जो नंद थी ना, वो मेरी रोटियों को कहती थी कि भाभी आप ना कैप्टन कुक की तरह <laughs> रोटियाँ बनाते हो। तो जी रोटी भी बन गई, खाना तैयार है, अब मैं प्लेट में लगा रही हूँ। तो ये है इनायत की प्लेट और सब्ज़ी कुछ इस तरीके से निकल कर आई, इसका कलर देख सकते हैं और खाने में भी बहुत यम्मी थी, खा के वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो यहाँ पर प्लेट तैयार है। तो आज का मेरा वीडियो यहीं तक का था, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो बहुत ढेर सारा वाला लाइक करना, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना।
Hi guys.
मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ करूँगी मुलाकात, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। और कोई भी गलती हुई हो, मेरी कोई भी बात आपको बुरी बुरी लगी हो तो उसके लिए तहे दिल से सॉरी। मेरा मकसद आपको सिर्फ इंजॉयमेंट दिलाने का होता है, ना कि आपको दुखी करने का। तो यहाँ पर बस मैं अपने लिए और अल्फिया के लिए एक प्लेट में रखती हूँ खाना और इनायत के लिए अलग प्लेट में देती हूँ। तो बस आप लोग भी आ जाइए हमारे साथ सिंपल सा लंच करने के लिए, बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा कुछ मैंने आज बनाया नहीं है। तो चलिए जी फिर मिलेंगे आपसे, टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़ एक बार फिर से।